तो अपने माइक्रोमैक्स का न्यू फोन लॉन्च हो चुका है micromax In Note 2। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो आप लोगों को जान लेने चाहिए अगर आप लोग ये फोन परचेज करने का सोच रहे हो। अब ऐसी बात नहीं है कि ये फोन आपको बेकार मिलता है, फोन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा मिलता है। मतलब अगर मैं आप लोग मतलब पूछोगे मेरे से कि भाई 12,500 पे कौन सा फ़ोन लेना चाहिए कोई स्टॉक एंड्रॉइड के साथ, मतलब कोई बढ़िया phone, value for money phone, तो डेफिनेटली मैं आप लोग को ये बोलूँगा आप लोग micromax In Note 2 को बाय कर सकते हो, क्योंकि इस फोन में आपको अच्छी खासी डिस्प्ले मिल जाती है, अच्छा खासा प्रोसेसर मिलता है, बैटरी वगैरह भी आपको काफ़ी सही मिलती है, स्टॉक एंड्रॉइड वगैरह मिल जाता है, कोई भी एड्स कोई भी ब्लोटवेयर्स वगैरह नहीं मिलते। तो आप लोग micromax In Note 2 को डेफिनेटली बाय कर सकते हो 12,500 के प्राइस पे। बट इस फोन के साथ आपको कुछ कमियां भी मिलती है जो मैं आप लोग को डेफिनेटली बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग थोड़ी सी बुराई करने वाले micromax In Note 2 की। वैसे बुराई नहीं करने वाले, बट मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ इस फोन के साथ आपको क्या प्रॉब्लम्स मिलती है या कुछ ऐसी चीज़ जो आप लोगों को जान लेनी चाहिए अगर आप लोग इस फोन को बाय करने वाले हो तो। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर लेना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने micromax In Note 2 के कुछ स्पेसिफिकेशन की। तो इस फोन में आपको मिलता है 6.43 इंचेस का फुल HD plus का AMOLED panel. इस फोन में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। I know high refresh rate नहीं है, बट AMOLED panel मिलता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा तगड़ी चीज़ हो जाती है। मतलब 12,500 के प्राइस पे AMOLED panel provide करना काफ़ी तगड़ी चीज़ है, वो भी अच्छे खासी स्पेसिफिकेशन के साथ। बाकी फ़ोन में आपको पंच होल मिलती है, जो आपको बेजल्स वगैरह मिलते हैं वो भी काफ़ी कम मिलते हैं। बैक जो आपको मिलते हैं ग्लास की मिलती है। हाँ, डिज़ाइन थोड़ा सा कॉपी करा गया, थोड़ा या फिर पूरा डिज़ाइन कॉपी करा गया, बट ठीक है, मतलब मैक्सिमम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है उससे, बट मेरे को है थोड़ी सी कि भाई कॉपी करा डिज़ाइन जो इस पे मेरे हिसाब से सूट नहीं कर रहा, क्योंकि ये जो डिज़ाइन है भाई ये सैमसंग का डिज़ाइन है, तो मेरे दिमाग में ना मतलब सैमसंग की इमेज आती है जब भी मैं इस डिज़ाइन को देख रहा हूँ। मतलब थोड़ा टाइम लगेगा बट मेरे को लगेगा बाद में कि हाँ ठीक है डिज़ाइन, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बट अभी के टाइम पर मेरे को इस फोन का डिज़ाइन इतना कुछ खास लग नहीं रहा। बाकी बैक साइड में आपको 4 कैमरे मिलते हैं, 48 मेगापिक्सल जहाँ पर आपको सैमसंग का GM1 का सेंसर मिलता है, प्लस 5 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, जो अगेन काफ़ी ज़्यादा तगड़ी चीज़ है क्योंकि इस प्राइस में काफ़ी सारे फोन आपका अल्ट्रा वाइड का कैमरा स्किप कर देते हैं तो ये वाली दिक्कत होती है, बट इस फोन में आपको अल्ट्रा वाइड का कैमरा भी मिल रहा है, तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है। बाकी फोन में आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट प्लस 2 मेगापिक्सल की डेप्थ सेंसिंग मिलती है जो नामकरण के लिए होती है। बाकी 4K recording भी आप लोग कर सकते हो। वहीं बात कीजिए सेल्फी की तो आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। बात करते हैं फोन के प्रोसेसर की, तो इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Helio G95 का प्रोसेसर, जो आपको 12 nm का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, माली G76 का आपको GPU मिलता है। यानी कि अगर आपको गेमिंग वगैरह करनी है तो काफ़ी तगड़ी आपकी गेमिंग होने वाली है, उधर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। मतलब 12,500 के प्राइस के हिसाब से एक नंबर की आप लोगों को गेमिंग मिलती है। बात करते हैं बैटरी की, तो इस फोन में आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है जो सफिशिएंट है, मतलब इस प्राइस में यही बैटरी मिलती है तो एक्सेप्टेबल है ये चीज़।
बाकी टाइप सी का पोर्ट मिलता है। फोन आपकी 30 वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, आपको 30 वोट का फास्ट चार्जर भी बॉक्स के अंदर मिलता है, तो ये चीज़ भी काफी तगड़ी हो जाती है। वहीं बात करते हैं अपने Micromax in Note 2 के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इधर आपको 3.5 mm का जैक मिलता है, 409 की PPI मिल जाती है, LPDDR4X आपको रैम टाइप मिलती है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो काफी सही चीज़ है, फेस अनलॉक ऑप्शन मिलता है, Android 11 out of the box मिल जाता है, स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, यानी कि आपको कोई भी ब्लोटवेयर्स कोई भी एड्स वगैरह नहीं मिलेंगे। 550 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, यानी कि आउटडोर विजिबिलिटी भी आप लोगों को काफी अच्छी मिल जाती है। लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी मिलती है। फोन आपको 193 ग्राम का मिलता है, 8.9 mm की थिकनेस के साथ मिलता है, डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाता है, वाइड L1 का सपोर्ट मिल जाता है, गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिलती है। फोन के अंदर आपको UFS 2.1 का स्टोरेज टाइप मिलता है, बट इधर आपको कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट नहीं मिलता। वही बात की जाए वेरिएंट एंड प्राइस की, तो फोन में आपको 4 GB की रैम 64 GB की रोम मिल जाती है 12,500 के प्राइस पे, जो आपको फर्स्ट सेल के अंदर इस फोन का प्राइस मिलता है। मतलब आगे जाके इस फोन का प्राइस अपना बढ़ने वाला है, 13 या 13,500 होने वाला है, बट जो आपको फर्स्ट सेल मिलेगी इस फोन की, उस सेल के अंदर आप लोगों को इस फोन का प्राइस मिलने वाला है 12,500 का। देखो अभी हम लोगों ने स्पेसिफिकेशन एंड जो भी चीज़ें फोन की वो सारी डिस्कस कर ली, बट अब बात करते हैं फोन में क्या कुछ कमियां मिलती है, तो वो चीज़ें जो इंप्रूव कर सकता है माइक्रोमैक्स उसके बारे में बात करते हैं। तो अपनी जो सबसे पहली कमी आती है वो आती है कॉल रिकॉर्डिंग। इस फोन में ना आपको स्टॉक एंड्रॉइड तो मिलता है, जबकि आपको पता होगा स्टॉक एंड्रॉइड के अंदर आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है, बट इस फोन के साथ आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं मिलता। I know कि भाई कॉल रिकॉर्डिंग सामने वाले को पता चल जाती है, बट स्टिल यार मतलब कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं है इस फोन के अंदर,
स्टिल जब मैंने कॉल किया मुझे कॉल रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन नहीं दिखाई दिया।
तो ये चीज़ मेरे को थोड़ी सी बेकार लगी। बाकी अपडेट के थ्रू ये वाला ऑप्शन इनेबल किया जा सकता है। एक दूसरी चीज़, इस फोन के अंदर आपको ना स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलते, जो इस प्राइस के दूसरे फोनों के अंदर आपको मिल जाते हैं। चाहे आप लोग बात कर लो रेडमी की या फिर रियलमी की बात कर लो, तो इस प्राइस के अंदर आप लोगों को स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं दूसरी कंपनी के फोन के अंदर, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है। अदरवाइज भाई इस फोन का स्पीकर आपको लाउड मिल जाता है, उधर आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, बट स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलते, तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। बाकी एक जो मेरे को सीरियसली काफ़ी बड़ी दिक्कत लगी कि अपडेट की, माइक्रोमैक्स का भाई अपडेट के अंदर आपको पता ही है कैसा सीन रहा है। मतलब
तो अपडेट्स के मामले में बताया जा रहा है कि माइक्रोमैक्स काफ़ी पीछे। मैंने उनसे पूछा कि इसके अंदर अपडेट्स कितने मिलेंगे, उन्होंने कहा as long as we can provide.
अगर आप लोगों ने यूज़ करा माइक्रोमैक्स इन सीरीज़ का कोई फ़ोन तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। इन नोट 1 का देख लो भाई अपडेट वगैरह का क्या हाल चल रहा है, पता ही नहीं उधर। बाकी जब मैंने टेक्नो रूहिस भाई की वीडियो देखी तो उधर भी उन्होंने माइक्रोमैक्स से पूछा था कि भाई अपडेट वगैरह का क्या सीन है, तो माइक्रोमैक्स ने बोला कि मतलब प्रॉमिस नहीं करा कि भाई 1 साल का देंगे, 2 साल का देंगे, कितने अपडेट वगैरह देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं बोला माइक्रोमैक्स ने। उन्होंने डायरेक्ट ये बोला कि जब तक हम दे सकेंगे हम देंगे। मतलब ये कोई सेंस नहीं होती, कुछ प्रॉमिस तो करना चाहिए कि भाई एक अपडेट देंगे एंड्रॉइड का, 2 अपडेट देंगे, 1 साल तक देंगे, 2 साल तक देंगे। तो ये वाली मेरे को थोड़ी सी दिक्कत लगी। माइक्रोमैक्स को ये तो नहीं बोलना चाहिए था कि हम अपना बेस्ट देंगे, या मतलब ये थोड़ी ना होता है कि यार हम जब तक दे सकेंगे तब तक देंगे, ऐसा थोड़ी ना कोई सेंस होती है, बट कुछ प्रॉमिस तो करना चाहिए था। बाकी बात करते हैं एक और कमी की, तो इस फोन में जो आपको स्टोरेज स्पीड मिलती है ना वो आपको बेकार मिलती है। मतलब इस फोन में आपको UFS 2.1 का स्टोरेज टाइप मिलता है। वही जब मैं टेक्नोरोइज भाई की वीडियो देख रहा था उसके अंदर जब मैंने देखा तो भाई वहाँ पर जो आपको स्टोरेज स्पीड की मिलती है, मतलब जो अपनी रोम की स्पीड आपको मिलती है वो आपको काफ़ी ज़्यादा स्लो मिलती है। मतलब UFS 2.1 वो किसी एंगल से नहीं लग रही, वो eMCP का स्टोरेज टाइप लग रहा है, या फिर आप लोग eMMC 5.1 का मान सकते हो, उसके अराउंड की स्पीड आपको मिल रही है। तो ये चीज़ भी इस फोन के साथ दिक्कत है।
फिर उसके बाद जब हमने PC mark इसमें ऐप डाला जो बेसिकली बताता है कि एग्जैक्ट स्टोरेज इसमें क्या है। तो यहाँ पर सरप्राइजिंगली सिर्फ 13,000 का स्कोर आया, क्योंकि UFS 2.1 जो है वो 19,000 के ऊपर रहता है, 20,000 तक जाता है।
कि इस फोन में आपको स्टोरेज स्पीड अच्छी नहीं मिल रही। आप लोग सोचोगे भाई ये क्या काम करती है, मतलब जब भी आपकी कोई गेम वगैरह लॉन्च करनी होती है तो यही काम में आती है, एंड जब भी आप लोग कोई फाइल वगैरह मूव वगैरह करोगे तो उस टाइम पर यही चीज़ काम में आती है। बाकी पांचवी कमी इस फोन के साथ ये है जो अभी के टाइम पे मे बी फ्यूचर के अंदर इंप्रूव हो जाए, तो इस फोन के जो आपको कैमरे मिलते हैं प्राइस के हिसाब से एवरेज ही मिलते हैं, इतने कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं मिलते हैं। जबकि आपको इस प्राइस के अंदर दूसरी कंपनी के फोन मिल जाते हैं जैसे कि रियलमी, रेडमी के या फिर मोटो के भी कैमरे पहले से ज़्यादा इंप्रूव हो चुके हैं, तो उनके कैमरे आपको थोड़े से बेटर मिल जाते हैं। अभी माइक्रोमैक्स को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की जरूरत है कैमरा डिपार्टमेंट के अंदर। बाकी कैमरे के अंदर एक पॉइंट और इंक्लूड कर देते हैं, इस फोन का जो मैक्रो शॉट है उसके अंदर आपको ऑटो फोकस का ऑप्शन नहीं मिलता, तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा अपने ऑब्जेक्ट को, तब जाके आप लोग मैक्रो शॉट में पिक क्लिक कर पाओगे। तो ये अपनी कुछ 5 प्रॉब्लम हो जाती है इस फोन के साथ। बाकी फोन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, 12,500 के प्राइस पे आप लोग डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो इस फोन को। काफ़ी सही फोन है, स्टॉक एंड्रॉइड वगैरह मिल जाता है, गेमिंग अच्छी खासी कर लोगे, बैटरी अच्छी खासी मिल जाती है, डिस्प्ले आपको OLED वगैरह मिल जाती है, तो उधर आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। लिक्विड कूलिंग भी मिलती है जो इस प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही मिल जाती है। तो अभी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि ये जो मैंने आप लोगों को कमियाँ बताई आपके लिए कमी है भी या नहीं है, या फिर आप लोग मैनेज कर लोगे। बाकी आपकी कुछ भी राय वगैरह आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर आपका कुछ भी डाउट है ना तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको ऑन the spot reply कर दूंगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लो, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं कल की किसी बढ़िया वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।